Hey good morning friends, my name is Abhilash Sisodia और आज मैं लेके आया हूँ physics का सेकंड पार्ट। इसमें मैं बाकी के कुछ और प्रिंसिपल्स डिस्कस करने वाला हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम Viscosity से। Viscosity एक बहुत अच्छा प्रिंसिपल है। अब ये होता क्या है, इसमें आपको एक पिक्चर दिख रही होगी, low viscosity and high viscosity. यानी कि सिंपल भाषा में बताऊँ, Viscosity मतलब होता है थिकनेस ऑफ लिक्विड। पानी को देख लीजिए, एक साइड तेल को देख लीजिए और एक साइड आप शहद को देख लीजिए। तीनों की जो क्वालिटी होती है, थिकनेस होती है, शहद थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होता है, पानी थोड़ा सा पतला होता है। जितना मतलब पतला होता है यानी कि वो लो viscous है, और जितना गाढ़ा होता है यानी कि वो हाई viscous है। अगर आप पानी को ऐसे गिराएंगे और जब वो फैलेगा, और एक साइड शहद को फैलाएंगे जब वो फैलेगा, तो आपको क्लियर कट दिखेगा कि पानी का जो फैलना होगा वो बहुत तेज़ होगा एज़ कंपेयर टू शहद का फैलना। तो ये कॉन्सेप्ट था कि Viscosity क्या होता है। Viscosity of often referred to as the thickness of a fluid. You can think of water low viscosity and honey high viscosity. However this definition can be confusing when we are looking at fluids with different densities. सीधी सी बात यह है, थिकनेस ऑफ fluid की बात हो रही है। जो पतली चीज़ है वो लो Viscosity की होती है, जो मोटी चीज़ होती है वो हाई Viscosity की होती है। ठीक है, ऐसे लिक्विड्स की भी बहुत सारी डेंसिटीज़ होती हैं, जैसे आपको दिख रहा होगा ये पिक्चर में। ठीक है, अब आ जाते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। ये एक बहुत शानदार कॉन्सेप्ट है जो कि न्यूटन ने दिया था। टर्मिनल वेलोसिटी क्या होता है पहले हम पढ़ लेते हैं। The constant speed that a freely falling object eventually reaches when the resistance of the medium through which it is falling prevent further acceleration. यानी क्या हुआ, जब कोई इंसान फ्रीली फॉल करता है, मान लीजिए हेलीकॉप्टर से या प्लेन से, तो वो फुल स्पीड में नीचे गिरता है। ठीक है, जैसा आपको दिख रहा है। उसमें क्या होता है, एक तो उसका खुद का वेट होता है प्लस ग्रेविटी होती है। आपको पता है, फिर एकदम से पैराशूट खुलता है। फिर पैराशूट खुलने के बाद जो उसकी नीचे गिरने की स्पीड होती है वो धीरे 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 कम हो जाती है, और एक टाइम ऐसा आता है कि वो कांस्टेंट हो जाता है। फिर वो बहुत आराम से ज़मीन पे लैंड कर जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि जब पैराशूट खुलता है तो पैराशूट अपना उसका जो एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, और वो अपना एरिया की वजह से जो स्पीड होती है, जो एक्सेलरेशन होता है वो कम कर देता है और रेजिस्टेंस को बढ़ा देता है। ठीक है, एयर के रेजिस्टेंस को बढ़ा देता है। रेजिस्टेंस यानी कि रुकावट डालना। ठीक है, जैसे ही पैराशूट खुलता है ना तो पूरा रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और जो स्पीड होती है वो कम हो जाती है। जो एक कंडीशन आती है जब आप कूदे थे, आप बहुत स्पीड से नीचे आ रहे थे, फिर एक बीच कंडीशन में आप एकदम आपकी जो स्पीड एक्सेलरेशन है वो नॉर्मल हो जाता है। इसी चीज़ को टर्मिनल वेलोसिटी बोला जाता है। ठीक है, It occur when the sum of the drag force, यानी गिरने वाला force, and the buoyancy is equal to the downward force. Buoyancy मैं आपको बता चुका था क्या होता है, downward force of gravity acting on the object. ठीक है, क्लियर हुआ। इसके बाद है Simple Harmonic motion. ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। ये शायद सब लोग जानते होंगे। आप घर, आपके घर पे एक वॉल क्लॉक होगी जिसमें पेंडुलम होगा। पेंडुलम एक डायरेक्शन में जाता है, फिर दूसरे डायरेक्शन में जाता है। अगर आपने नोटिस किया होगा, जो पेंडुलम का मूवमेंट होता है वो बिल्कुल फिक्स होता है। जब वो लेफ्ट में जाता है तो फिक्स पोजीशन से वापस आता है, और राइट में जाता है तो वहाँ से भी फिक्स पोजीशन में ही वापस आता है। तो ये पेंडुलम इसी पे बेस्ड है। इसको बोलते हैं oscillatory motion, oscillatory motion. ठीक है, इसको मैं और आप अच्छे समझाता हूँ। Oscillatory motion can be termed as the repeated motion in which an object repeats the same movement over and over in the absence of friction. Oscillatory motion मतलब एक कोई मोशन, कोई चीज़ जो बार बार रिपीट हो रही है, ठीक है, बगैर किसी फ्रिक्शन के, फ्रिक्शन मतलब रुकावट के, वो बार बार रिपीट हो रही है सेम डायरेक्शन में, सेम मूवमेंट में, इसको oscillatory motion बोला जाता है। जैसे कि आपको दिख रहा है, एक पॉइंट से ये बॉब गोला सा एक स्ट्रिंग से जुड़ा हुआ है और ये इधर से उधर ए से बी, बी से सी और सी से बी, बी से ए वापस आ रहा है। इसको हम oscillatory motion बोलते हैं। अब आते हैं एस्केप वेलोसिटी, ये जो कि आइजैक न्यूटन ने दिया था। ये एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। The lowest velocity which a body must have in order to escape the gravitational attraction of a particular planet और अदर ऑब्जेक्ट, यानी कि वो स्पीड, वो कम से कम वेलोसिटी, वो कम से कम पावर चाहिए किसी बॉडी के ऊपर जब वो एक अपने प्लेनेट से, प्लेनेट का जो ऑर्बिट होता है उससे बाहर निकलने के लिए जो मिनिमम स्पीड की या वेलोसिटी की ज़रूरत पड़ती है उसको एस्केप वेलोसिटी बोला जाता है। जैसे कि आपको ये दिख रहा होगा, जब ये सैटेलाइट को हमने इसके ऑर्बिट में पहुंचाया था तो इसको एक वेलोसिटी की ज़रूरत पड़ रही होगी। आपको पता है जब भी आप, आप तो नहीं, जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं जो जब अर्थ से बाहर आते हैं तो उनको एक वेलोसिटी की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो उससे आगे बढ़ पाएँ। जैसे कि मान लीजिए आपने एक बॉल को रस्सी में फंसा रखा, उसको गोल गोल घुमा रहे हैं, घुमा रहे हैं तो वो घूमता रहेगा। जब तक आप उसको बहुत तेज़ नहीं घुमाएंगे ना, जब आपने एकदम से उसको झटके से तेज़ घुमा दिया तो वो जो बॉल है टूट के गिर जाएगा। तो उसी तरह जब ये सैटेलाइट है, इसको एकदम से आपने इसको ज़ोर से पुश नहीं करेंगे, स्पीड नहीं देंगे, तब तक ये वो उधर से मूव नहीं हो पाएगा, यानी कि नेक्स्ट ऑर्बिट में नहीं आ पाएगा। तो उसी को ही एस्केप वेलोसिटी बोला जाता है। ये उसका फॉर्मूला है एस्केप वेलोसिटी का।
ठीक है, इसको आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद आ जाते हैं doppler effect पे, जो कि क्रिश्चियन डॉपलर ने दिया था। doppler effect आप शायद समझ गए होंगे। जब आप आ, आगे बढ़ते हैं, कुछ बोलते हैं तो सामने वाले को बहुत अच्छा क्लियर समझ आता है, पीछे वाले को समझ नहीं आता है। इसका क्या कॉन्सेप्ट है हम समझते हैं। Doppler effect is used to measure the speed at which stars, galaxies are approaching और receding from us in a mechanism named red chief और blue chief, sorry red shift and blue shift. Red shift happens when light seen coming from an object that is moving away in a proportionally increased in wavelength or shifted to the red end of the spectrum. आपको समझ नहीं आएगा, चलो मैं आपको समझाता हूँ। आपको ये पिक्चर दिख रही होगी, एक एंबुलेंस है आगे बढ़ रही है, ठीक है। जब एंबुलेंस का सायरन बजता है, पीछे एक जो लड़की खड़ी है, लॉन्ग वेवलेंथ लो फ्रिक्वेंसी, और आगे देख लिए स्मॉल वेवलेंथ हाई फ्रिक्वेंसी। जो ये पीछे आवाज़ आ रही है इस बंदे को थोड़ी ज़्यादा सुनाई दे रही है, ठीक है, और जो आगे जा रही है वो थोड़ी कम सुनाई दे रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? ये हो रहा है ड्रॉपलेट्स इफेक्ट की वजह से। यानी कि जब आपने कुछ बोला, कोई लाउड स्पीकर में, स्पीकर से कोई आवाज़ निकली, जब आपने उसको ओपन में लाउड स्पीकर चलाया तो उसकी जो वेवलेंथ होती है वो आगे बढ़ती हैं, बढ़ती हैं, बढ़ती हैं और बड़ी होती जाती है। लेकिन मान लो कोई दीवार है, कोई रूम में हम बजा रहे हैं, तो वो टकरा के वापस वहीं के वहीं आ जाती हैं। तो जो ये वेवलेंथ बढ़ती तब है जब आप स्पीकर में ज़ोर से बोलते हैं तो, और उसको खुले एरिया में बोलते हैं तो आपकी फ्रिक्वेंसीज जो वेवलेंथ होती है वो धीरे धीरे बढ़ती है, लेकिन बीच में कोई बैरियर आ जाता है तो वो वहाँ पे रुक के रह जाती है, ठीक है। अब ये है बहुत ही इंटरेस्टिंग टिंडल इफेक्ट्स, जो कि जॉन टिंडल ने दिया था। टिंडल इफेक्ट्स का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने सुबह सुबह देखा होगा आपकी खिड़की से धूप की रोशनी आती है, और जब आप झाड़ू वाड़ू लगाते हो तो हल्की सी रोशनी में आपको छोटे छोटे पार्टिकल्स दिखते हैं डस्ट के। जैसे कि आपने डस्टिंग कर रहे हैं तो जो आपको डस्ट के पार्टिकल दिखते हैं ना, इसको ही टिंडल इफेक्ट बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने एक कांच की बोतल ली, उसमें आपने पानी डाला और एक चम्मच नमक घोल दिया, उसको फिर हिलाया, फिर आपने रूम को बंद कर लिया, लाइट बंद कर दी, फिर आपने टॉर्च से उस बोतल को देखेंगे तो आपको छोटे छोटे उसके पार्टिकल्स दिखेंगे।
जो कि टिंडल इफेक्ट कहलाता है। Scattering of a beam of light by a medium containing small suspended particle, example smoke, dust in a room, which make visible a light beam entering a window. यानी कि जो आपको ये छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो क्यों दिखते हैं? जब लाइट पड़ती है उन छोटे छोटे पार्टिकल्स पे तो वो एक दूसरे से टकराते हैं और दूसरे पार्टिकल पे पड़ती है वो लाइट। स्कैटरिंग यानी कि फिसलते हैं। जो हमें सुबह सुबह हल्की सी धूप की रोशनी में जो डस्ट दिखती है वो क्यों दिखती है? वो इसलिए दिखती है क्योंकि जो लाइट पड़ती है उस पर वो उसे स्कैटर करती है, यानी कि फैलती है। एक से फैली तो चार में उसकी लाइट फैली, फिर उस डस्ट पार्टिकल से दूसरे डस्ट पार्टिकल पे लाइट फैली, तो उसकी वजह से वो आपको चमचमाता हुआ दिखता है। स्टार्स हमें चमचमाते टमटमाते क्यों दिखते हैं? Scattering of light की वजह से। जब वैसे तो स्टार्स सीधे सीधे रखे रहते हैं, लेकिन हमें ऐसे टिमटमाते इसलिए दिखते हैं जब वो लाइट आती है तो बीच में बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स हैं जिसमें वो लाइट टकराती है और इधर उधर फ्लक्चुएट होती है और आपको ऐसा लगता है कि स्टार्स चमचमा रहे हैं, टिमटमा रहे हैं, सॉरी। चलो ठीक है, आज के लिए इतना काफ़ी है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी प्रिंसिपल्स डिस्कस करने वाला हूँ।